मैंने एक गाना देखा NawaazuddinSiddiqui के लिए, Tamanna Bhatia के लिए, लेकिन ओ my God, वो दोनों तो अच्छे हैं गाने में, क्या गाना है। Raj Burman ने गाया है, तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की ज़िद अब करे जा रहे हैं। मतलब मैंने तीन बार वो गाना सुना और देखा, बेहद खूबसूरत गाना है। NawaazuddinSiddiqui के मुंह में, कहते हैं ना, शेर के मुंह में खून लग गया है। तब एक के बाद एक उनका म्यूज़िक एल्बम आ रहा है। बारिश की जाए सुपरहिट रहा, उसके बाद नवाजुद्दीन ने खुद गाया ना गाया, बोले चूड़िया, जहां वो चूड़ी वाले बनकर सलवार कुर्ते में थिरकते हुए नजर आए, वो गाना भी दर्शकों ने बहुत पसंद किया। और अब तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, ये गाना Tamanna Bhatia के साथ आया है, जिसे Raj Burman ने गाया है। गाना बेहद खूबसूरत फिल्माया गया है, जहां पर दो कपल्स हनीमून के लिए जाते हैं, जिनमें से एक तमन्ना और नवाजुद्दीन है, दूसरा कपल जो है वो बहुत स्टाइलिश है। नवाजुद्दीन से सौतेला व्यवहार किया जाता है, मगर नवाजुद्दीन कैसे धीरे धीरे दिल जीतते हैं Tamanna Bhatia का, प्यार जीतते हैं और रिस्पेक्ट जीतते हैं, उसकी कहानी कहीं ना कहीं दिखाने की कोशिश की जा रही है। बहुत ईमानदार कोशिश वीडियो में लग रही है। NawaazuddinSiddiqui बहुत एक्सप्रेसिव और प्यार के मामले में उनका इश्क फरमाने के मामले में, मतलब स्क्रीन पर उनका हाथ तंग नहीं है, ये उन्होंने बिल्कुल जता दिया है एक के बाद एक तमाम चीज़ों में। और यहाँ पर भी गज़ब का अलग तरह का रोमांस करते हुए नजर आते हैं। Tamanna Bhatia बहुत खूबसूरत लगी हैं, उनकी खूबसूरती पे लोग ऑलरेडी फ़िदा हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगी है। उन दोनों की केमिस्ट्री भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है। मगर सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है Raj Burman, जो मैशअप गाया करते थे यूट्यूब पर। बहुत सारे उन्होंने कवर सॉन्ग्स गाए, कवर एल्बम्स गाए, जहां लोगों ने उनको बहुत पसंद किया। उनके यूट्यूब चैनल पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, लोग बहुत पसंद करते हैं। और अब Raj Burman का ये गाना, ओ my God, अगर आपने गाना नहीं सुना है तो I highly recommend, आप ज़रूर जाकर सुनिए। And I am hundred percent sure कि आप इस गाने में आ, को लूप पे लगाकर सुनेंगे। इतना खूबसूरत गाना है। तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की ख्वाहिश करे जा रहे हैं। यही नहीं, एक एक और लाइन है, ख्वाब तो बस ज़रिया है तुमको पाने का, तेरी सांसों में बस के दिल तक आने का। लिरिक्स भी बेहद खूबसूरत हैं, इतनी ज़्यादा खूबसूरत लिरिक्स हैं इसके। गाने को लिखा किसने है, अच्छा इन लोगों ने मेंशन नहीं किया। लिरिक्स ओके, लड्डू सौकला ने लिखा है, लड्डू सुआ सुवालका ने लिखा है, सॉरी। और राघव सच्चर जी का म्यूज़िक है। राघव सच्चर ने वाकई एक बहुत आ, सच्चे हीरे की परख की है। हालांकि Raj Burman कोई नया नाम नहीं, सब उनको जानते हैं, लेकिन एल्बम उन्हें ऑफर करके बहुत सही किया, क्योंकि Raj Burman की आवाज़ बहुत मतलब उम्दा है। आप सुनकर आप उसमें वो आपके दिल तक पहुंचती है। तो इस फिल्म इस गाने में नवाजुद्दीन और तमन्ना के साथ साथ Raj Burman लगातार आपके सामने, आपके दिमाग में, आपके कानों में, आपके दिल में चलते रहते हैं। तो मुझे ये गाना बेहद पसंद आया। मैं शायद लॉकडाउन में मैं इस गाने को काफ़ी बार सुनूंगी। बारिश की जाए अपने आप में खूबसूरत गाना था, मगर ये गाना भी बेहद खूबसूरत है। तो आपने क्या ये गाना देखा? ज़रूर देखें और मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में कैसा लगा आपको गाना।